मेरे प्यारे बच्चों, Sanskrit की कक्षा में आपका स्वागत है। आज हमारा विषय है कारक चिन्ह। Sanskrit भाषा में कारक चिन्ह ने के लिए प्रथमा विभक्ति का हम प्रयोग करते हैं। तो आज टॉपिक हमारा है कहा, कौ, के। कहा माने होता है कौन, कहा माने कौन, ये पुल्लिंग है, और का माने होता है कौन, ये स्त्रीलिंग है। मतलब का माने कौन, ये पुल्लिंग में यूज किया जाता है, और का, का मतलब कौन, ये स्त्रीलिंग में प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है कौ। कौ माने होता है कौन दो पुल्लिंग शब्द। कौ माने कौन दो पुल्लिंग शब्द, इसका प्रयोग पुल्लिंग शब्दों के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है के। के माने कौन दो स्त्रीलिंग। के का भी अर्थ होता है कौन दो, पर ये स्त्रीलिंग में प्रयोग किया जाता है। आइए देखते हैं आगे। के, के माने होता है कौन सब, ये पुल्लिंग शब्द है। के माने कौन शब्द, कौन सब, ये पुल्लिंग शब्द है। और कहा, कहा का मतलब होता है कौन सब, ये स्त्रीलिंग शब्द है। तो बच्चों, अभी हमने आपसे, आपने पढ़ा कहा, कौ, के पुल्लिंग शब्द और का, के, का स्त्रीलिंग शब्द। चलिए एक बार हम उच्चारण करते हैं, ठीक है। ये हमारे एक वचन, द्विवचन और बहुवचन शब्द हैं, एक बार इनका उच्चारण करते हैं। एक वचन, द्विवचन और बहुवचन, ठीक है। एक वचन में एषः, एतौ, एते। तो एषः क्या है? एक वचन। एतौ क्या है? द्विवचन। और एते क्या है? बहुवचन, ठीक है। नेक्स्ट है हम एषः, एते, एता। रिपीट अगेन, एषा, एते, एता। नेक्स्ट है सः, तौ, ते। नेक्स्ट है सा, ते, ताः।
अगला, काहा, कौ, के। नेक्स्ट, का, के, काहा। अब हम आगे देखते हैं स्त्रीलिंग और पुल्लिंग शब्दों को कि जो हमने अभी पढ़ा है इसमें कितने शब्द पुल्लिंग थे और कितने शब्द स्त्रीलिंग है। तो स्टार्ट करते हैं पुल्लिंग शब्द। सबसे पहले एषः, एतौ, एते, साह, तौ, ते, काह, कौ, के। ये हमारे पुल्लिंग शब्द थे। अब हम पढ़ेंगे स्त्रीलिंग शब्द। स्त्रीलिंग शब्दों में देखिए क्या क्या हमने अपने पहले पढ़ा था। ऐसा, एते, एतः, सा, ते, ताः, का, के, काह। तो बच्चों आप लोगों ने समझ लिया कि ये स्त्रीलिंग और पुल्लिंग शब्द कौन-कौन से होते हैं। चलिए आगे हम चैप्टर स्टार्ट करते हैं। आगे चैप्टर में क्या देखिए क्या क्या लिखा है। तो आपको जब शब्दों की पहचान हो गई तो आप जो है अनुवाद अच्छे से बता देंगे। चलिए, एषः काह लिखति। एषः मानी यह है, कह मानी कौन, लिखति मतलब लिखता है, क्योंकि ये पुल्लिंग है। कहा लिखा विसर्ग लगा है इसमें, कहा में विसर्ग लगा है इसलिए पुल्लिंग शब्द है। ठीक है, एषः का लिखति, ये कौन लिखता है। एषः छात्रः लिखति, ये छात्र लिखता है। सः लिखति, सः माने वह, सः माने वह, तो सः लिखति वह लिखता है। नेक्स्ट है देखिए आगे, एतौ कौ लिखतः, एतौ कौ लिखतः। एतौ मतलब ये दोनों, कौ माने कौन, लिखता माने लिखते हैं, ये दोनों कौन लिखते हैं। द्विवचन है ये, है ना, प्रथम पुरुष का द्विवचन। एतौ छात्रो लिखता, एतौ छात्रो लिखतः, ये दोनों छात्र लिखते हैं। ये तो मतलब ये दोनों, छात्रों मतलब छात्र ना, दो छात्र हो गया द्विवचन, लिखता मतलब लिखते हैं, ये दोनों छात्र लिखते हैं। तो लिखता, तो मतलब वे दोनों, तो माने वे दोनों, लिखता मतलब लिखते हैं, वे दोनों लिखते हैं। नेक्स्ट है एते के लिखंती। एते मतलब ये सब, एते का मतलब क्या होता है? ये सब। के माने कौन सब, है ना। एते ये सब कौन लिखते हैं, ये सब कौन लिखते हैं। एते छात्रा लिखंती, ये सब छात्र लिखते हैं। ते लिखंती, ते लिखंती ये सब लिखते हैं। ठीक है, नेक्स्ट, त्वम का असि। त्वम का असि, त्वम माने तुम, कहा माने कौन, असि माने हो, तुम कौन हो। अहम हरिणः अस्मि। अहम माने मैं, हरिणा मतलब हिरन, अस्मि माने हूँ, एक वचन के लिए अस्मि, अहम के साथ अस्मि लगता है। अहम हरिणा अस्मि, मैं हिरण हूँ। अहम चरामि, अहम माने मैं, चरामि मतलब चरता हूँ, मैं चरता हूँ। यहाँ चरने का अर्थ है खाना। जैसे जिस प्रकार से हम भोजन करते हैं, इसी प्रकार से जो जानवर होते हैं, जो पशु होते हैं, वो चरते हैं मतलब खाना, उनके लिए खाने का यूज़ किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट, युवाम कौ स्तः। युवाम माने तुम दोनों, कौ माने कौन, स्था मतलब हो, तुम दोनों कौन हो। आवाम हरिणो स्वः, यहाँ स्व माने हैं, आवाम मतलब हम दोनों, हरिणों मतलब हिरन, आवाम हरिणों स्व, हम दोनों हिरण हैं। आवाम चरावा, आवाम चरावा, हम दोनों चरते हैं। आवाम चरावा का मतलब होता है हम दोनों चरते हैं। नेक्स्ट, युवम यूयम के स्थ, स्थ माने हो, ये तुम सबके लिए प्रयोग किया जाता है। यूयम के स्थ, तुम सब कौन हो। वयम हरिणः स्म, वयम माने हम सब, हरिणा मतलब हिरन, स्मा मतलब हैं, मतलब हम सब के लिए यूज किया जाता है, हम सब हिरन हैं। बहुवचन है ये, स्मा मतलब बहुवचन। वयम चरामः, वयम माने हम सब, चरामा मतलब चरते हैं, हम सब चरते हैं।
नेक्स्ट है, एषा का अस्ति। एषा मतलब यह, का मतलब कौन, अस्ति माने है। एषा का अस्ति, ये कौन है? ये स्त्रीलिंग शब्द है। एषा हमारा स्त्रीलिंग शब्द है। एषा का अस्ति, ये कौन है? एषा कोकिला अस्ति, यह कोयल है। सा कूजति, सा माने वह, कूजति मतलब कूजती है, वह कूजती है। एते के स्तः, एते मतलब ये दोनों, के मतलब कौन, स्ता मतलब हैं, ये दोनों कौन हैं। एते कोकिले स्तः, एते मतलब ये दोनों, कोकिले मतलब कोयले, स्ता मतलब हैं, ये दोनों कोयल हैं। ते कूजता, ते मतलब वे दोनों, कूजता मतलब कूजती हैं, वे दोनों कूजती हैं। नेक्स्ट है, एता का संति। एता का मतलब होता है ये सब, का माने कौन, संति माने हैं, ये सब कौन हैं। एता कोकिला संति, एता कोकिला संति, ये सब कोयल हैं। ता कूजंती, ता मतलब वे सब, कूजंती माने कूजती हैं, वे सब कूजती हैं। नेक्स्ट है, त्वम का असि। त्वम माने तुम, कहा माने कौन, असि माने हो, तुम कौन हो। अहम शशकः अस्मि। अहम माने मैं, शशका मतलब खरगोश, अस्मि माने हूँ, मैं खरगोश हूँ। अहम धावामि, अहम माने मैं, धावामि मतलब दौड़ता हूँ, मैं दौड़ता हूँ। नेक्स्ट है बच्चों, युवाम कौ स्था। युवाम माने तुम दोनों, कौ मतलब कौन, स्था मतलब हो, तुम दोनों कौन हो। आवाम गजो स्वः। आवाम का मतलब होता है हम दोनों, गजो मतलब हाथी, स्वा मतलब हैं, हम दोनों हाथी हैं। आवाम चलावा, आवाम माने हम दोनों, चलावा मतलब चलते हैं, हम दोनों चलते हैं।
यूयम के स्थ, यूयम माने तुम सब, के मतलब कौन, स्था मतलब हो, तुम सब कौन हो। वयम मयूराः स्मः, वयम माने हम सब, मयूराः माने मोर, स्मः मतलब हैं, हम सब मोर हैं। वयम नृत्यामः, हम सब नाचते हैं। वयम का मतलब हम सब नाचते हैं। नेक्स्ट है बच्चों, ध्यान से सुनिए। त्वम कः असि, त्वम माने तुम, कः माने कौन, असि माने हो, तुम कौन हो। अहम कपोतः अस्मि, अहम माने मैं, कपोतः मतलब कबूतर, अस्मि मतलब हूँ, मैं कबूतर हूँ। नेक्स्ट देखिए, तौ कौ स्था, तौ का मतलब वे दोनों, कौ मतलब कौन, स्था मतलब हो, तो वे दोनों कौन हो, वे दोनों कौन हैं। आवाम शुकौ स्व, आवाम का मतलब हम दोनों, सुकौ मतलब तोते, स्व मतलब हैं, हम दोनों तोते हैं। तो कौ स्था, वे दोनों कौन हैं। आवाम सुको स्व, हम दोनों तोते हैं। यूयम के स्थ, यूयम का मतलब क्या होता है? तुम सब, के मतलब कौन, स्था मतलब हो, तुम सब कौन हो। वयम चटका स्मः, हम सब, चटका मतलब चिड़िया, जहाँ बहुत सी चिड़िया होती है ना, बहुवचन है ये, हम सब चिड़िया हैं। अगला देखो बेटा ध्यान से, एषः कः अस्ति, एषा मतलब यह है, कः मतलब कौन, अस्ति माने है, ये हमारा क्या है, पुल्लिंग शब्द है। एषा कः अस्ति, यह कौन है। एषः सिंहः अस्ति, एषा माने यह है, सिंहः मतलब शेर, अस्ति माने है, यह शेर है। एषः गर्जति, यह गरजता है। नेक्स्ट देखिए बेटा, एतौ कौ स्तः, एतौ का मतलब ये दोनों, कौ मतलब कौन, स्ता मतलब हैं, ये दोनों कौन हैं। एतौ अश्वौ स्तः, ये दोनों घोड़े हैं, ये दोनों घोड़े हैं। नेक्स्ट है एतौ धावता, ये दोनों दौड़ते हैं।
नेक्स्ट है बेटा, एते के संति। एते का मतलब ये सब, के मतलब कौन, संति माने हैं। संति क्या है? बहुवचन है। अस्ति स्ता संति, है ना। अस्ति हमारा क्या है? एक वचन, स्ता हमारा द्विवचन और संति हमारा बहुवचन। तो ये संति है, बहुवचन के लिए संति का प्रयोग किया जाता है। एते के संति, ये सब कौन है? एते पिका संति, ये सब कोयल हैं। एते कूजंती, ये सब कूजती हैं। तो बच्चों इसको ध्यान से पढ़िएगा, सुनिएगा और ध्यान से समझिएगा। धन्यवाद।